देश भर में लॉगडाउन होने के बाद भी कोरोना वारस का खत्रा कम होता नजन नहीं आ रहा देश में अब तक 53 लोगों की जान जा चुकी है जब की 1750 लोग संक्रमित पाए गए हैं इधर महराश्ट्रों केरल में सबसे जादा हालत खराब है देश में कुरोना वारस से महराश्ट्र में 325 केरल में 241 तमिलाडू में 124 दिल्ली में 130 यूपी में 104 कानाटक में 101 राजस्थान में 93 ते लंगाना में 92 मधिपदेश में 86 गुजरात में 74 जमू कश्मीर में 55 आंधिपदेश में 44 हरियाना में 43 पंजाब में 41 पश्यम बंगाल में 27 बिहार में 21 चंडिगड़ में 15 लदाक में 13 अंडमान निकुबार में 10 चथिसगड़ में 9 उत्राखंड में 7 गोवा में 5 हिमाचल में 3 ओडिशा में 4 मनीपूर में 1 मिजोरम में 1 पॉंडिचेरी और जहरखंड में 1 एक एक और असम में भी एक मरीज पाया गया है मद्वदेश के लिए कोरोना खत्रा बनता जा रहा है प्रदेश भर में अब तक 5 लोगों की मौत हो चुकी है जबकि मंगलवार को 37 नए मामले आने के बास संक्रमितों की संख्या 86 पर पहुँच गई है इसी के साथ इंदौर में मरीजों की संख्या 63 हो गई है फिलाल इंदौर 63 उजेन 5 जवलपूर 8 भूपाल 3 गवालियर 2 शिवपुरी में 2 मरीज अस्पताल में भरती है दस्वास्ति वभाग 10 मरीजों के ठीक होने का दावा कर रहा है पताया जा रहा है कि भूपाल में स्थिति नियंतरन में है और शेहर को 4 भागों में बाटा गया है इत संदिक्द मिले उन्हें बॉर्डर पर ही बनाए गए क्वारिंटाइन सेंटर में 14 दिन के लिए रख दिया गया सब्सक्राइब आर चैनल एंड प्रेस्ट बेल आइकन फोर अपडेट्स